फ्रेंड्स आज हम लेकर के आये हैं एक बहुत थी प्यारी कहानी व्यापारी का बेटा और अचल संपती किसी सहर में जीर्न दन नाम का एक व्यापारी रहता था उसके व्यापार में बहुत समय से काटा ओर रहा था इसलिए वह सोचने लगा कि कहीं और जाकर दन कमाया जाए उसने अपनी पैतरक संपती अर्थात लोहे की भारी तराजू को एक व्यापारी के पास गिरवी रखा और उससे थोड़ा सा दन लेकर दूसरे देश चला गया बहुत मेहनद करके कुछ सालों में वद्धनी हो गया और अपने सहर वापस लोट आया लोट कर वह व्यापारी के पास गया और उससे बोला स्रिमान मैं जो दन आपसे ले गया था वह आप लेकर मेरा तराजू मुझे वापस दे उसने उस तराजू के बदले बहुत कम दन दिया हुआ था उसने सोचा कि जिरण दन अब कभी लोट कर नहीं आएगा और यह तराजू उसका हो जाएगा इसलिए वह बोला भाई तुमारे तराजू को तो चुहों ने खा लिया जिरण दन आजचरी से बोला यदि चुहों ने उसे खा लिया है तो इसमें आपका क्या दोस अच्छा अब मैं ठक गया हूँ इसलिए नहाने के लिए नदीग पर जा रहा हूँ क्या आप अपने बेटे को मेरे साथ भेज सकते हैं उसके साथ मेरा समय भी अच्छा कट जाएगा जिरण धन को खुश करने के लिए व्यापारी ने अपने बेटे को उसके साथ भेज दिया नदी में नहाने के बाद जिरण धन ने व्यापारी के बेटे को एक गुफा में छोड़ा गुफा को एक बड़े पत्थर से डख दिया और चुपचाप अपने गर चला गया व्यापारी अपने बेटे और जिर्णदन का इंतजार कर रहा था जब वे बहुत देर तक नहीं आए तब व्यापारी जिर्णदन के गर गया और उसे वहां अकेला देखकर उसे प अपने पूछा क्यों जिर्णदन बोला जब मैं नदी में नहाने गया तब मैं तुम्हारे बेटे को नदी किनारे छोड़ दिया था कुछी समय बाद एक बाज उड़ता हुआ आया और तुम्हारे बेटे को उठा कर ले गया लिए व्यापारी बोला क्यों जूट बोल रहे हो क्या बाज एक बच्चे को उठा कर ले जा सकता है मेरे बैटा मुझे वापस दो नहीं तो मैं तुम्हें राजा के दर्बार में ले जाऊंगा जीरंदन बोला ठीक कह रहे हो मित्र चलो राजा के दर्बार में चलते हैं मैं भी कर दो मैंने तुमसे जूट बोला मैं तुम्हें तुम्हारी संपती वापस कर दूगा कर प्या मेरा बेटा मुझे वापस कर दो जीरंदन ने व्यापारी को उसका बेटा वापस दे दिया और व्यापारी ने उसकी सारी संपती डोटा दी दोस्तों इस कहानी से हमें ये सिक करें मिलते हैं अगले वीडियो में